चलिए दो क्वेश्चन लेते हैं रीजनिंग के, जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है और जे ओ ए के एग्ज़ाम में जो वो पहले पूछे जा चुके हैं। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करें जिसमें रीजनिंग पूछी जाती है तो वो जो आप इन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को जो वो ना छोड़ें, ठीक है, इनकी प्रैक्टिस करते रहें। तो इसलिए जो वो हमने जो वो एक सीरीज स्टार्ट की है जिसमें जो वो हम लोग एक या दो दो क्वेश्चन जो वो डिस्कस करते आ रहे हैं। बहुत सारे जो वो हमने डिस्कस कर लिए, चाहे वो हाई लेवल की रीजनिंग हो, चाहे वो बिल्कुल इजी लेवल हो, चाहे वो मॉडरेट लेवल हो, सभी टाइप की जो वो रीजनिंग हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं। एक या दो दो क्वेश्चन जो वो डिस्कस करते हैं। तो इसलिए अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe भी कर सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है कि इसने बोला यहाँ पे देखिए कि बी ए जी को जो वो इसने सेवेंटी वन लिखा, फिर जो वो बी आई सी ई को जो वो ये क्या लिखेगा। तो यहाँ पे आपने जो वो एक पैटर्न जैसा ढूंढना है कि बी ओ बी ए जी को सेवेंटी वन क्यों लिखा होगा इसने, ठीक है। अगर हम ध्यान से देखें तो बी जो वो हमारा किस नंबर पर आता है, दो नंबर पर आता है। ए जो वो हमारा आता है वन नंबर पर, और जी जो वो हमारा आता है, अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए जी जो वो हमारा आ रहा है सेवन नंबर पर, बी दो नंबर पर, और ए जो वो बी ए जी। अगर हम इनको प्लस करूँ करें तो सेवन और टू होता है नाइन, नाइन और वन होता है टेन, क्योंकि इसने जो वो क्या लिखा है इसको, इसने सेवेंटी वन लिखा है इसको। इसका मतलब है कि ए वाला जो वो लॉजिक हमारा काम नहीं किया। अब जो वो आपने दूसरी बार जो वो चेक करना है अपोजिट। अपोजिट का क्या मतलब है, जैसे आपको ऐसे सीक्वेंस में तो पता होगी ही, तो आप जो वो पहले इसको लिख लें ऐसे, या अगर आपको पहले से लर्न है तब तो आपको तब बहुत अच्छी बात है। अपोजिट देखिए, अपोजिट का मतलब है जैसे जेड को वन बोल दो, इसको दो बोल दो, तीन चार पाँच छः, फिर सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और तेरह चौदह पंद्रह सोलह, यहाँ पे हो जाएगा seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six, ठीक है। अगर हम अपोजिट देखें, देखिए क्या था, बी ए जी था, तो बी जो वो दूसरे नंबर पर आता है, तो अपोजिट अगर हम देखें तो वो यहाँ पे जो वो दूसरे नंबर पर अपोजिट साइड से जो वो वाई आ रहा है, मतलब कि ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और ए जो वो हमारा आता है वन नंबर पर, अगर हम इस साइड से देखें वन नंबर पर तो जेड जो वो हमारा वन नंबर पर आ रहा है, मतलब कि ट्वेंटी सिक्स जो वो आ रहा है यहाँ पे। तो ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स और जी, जी हमारा आ रहा है यहाँ पे सेवन नंबर पर, जी हमारा सेवन नंबर पर आ रहा है। अगर हम लास्ट से सेवन पर देखें तो सेवन जो वो यहाँ पर ट्वेंटी नंबर पर आ रहा है, ठीक है। मतलब कि सेवन अगर अपोजिट देखें तो ट्वेंटी नंबर वाला जो टी है वो जो वो यहाँ पे आ रहा है। तो यहाँ पे जो वो ट्वेंटी आ, देखते हैं तो इनको प्लस करके जो वो मेरे ख्याल से सेवनटीन आ जाएगा। देखिए twenty five, twenty six and twenty, तो ये हो जाएगा सिक्सटी और सिक्स, यस सेवेंटी वन आ रहा है। इसका मतलब है ये जो वो इसने अपोजिट किया, फिर अपोजिट करके जो वो इसने जब सम किया इसका, तो जो वो ये वाला लॉजिक जो वो यहाँ पे काम कर रहा है। तो यहाँ पे जो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग था। देखिए सेवेंटी वन जो वो कैसे आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे ही वी आई सी ई का जो वो कोड आपने निकालना है, तो वी आई सी ई का देखते हैं यहाँ पे। ठीक है, वी का जो वो यहाँ पे है, वी का कोड है ट्वेंटी टू, ठीक है। ये तो हमने ऐसे सीक्वेंस वाइज फर्स्ट से जो वो आ, मतलब कि लेफ्ट टू राइट जो वो हमने देखा तो वी जो वो ट्वेंटी टू पर आ रहा है। अगर हम उल्टा देखें तो ट्वेंटी टू पर जो वो हमारा कौन सा आएगा, देखिए ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स और ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी टू हो जाएगा। तो twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty, twenty two पर जो वो हमारा कौन सा आ रहा है, ई आ रहा है और ई का नंबर है फाइव, ठीक है। मतलब कि हमने यहाँ पे फाइव प्लस करना है, ठीक है। वी और आई था यहाँ पे एक आई, वी आई सी ई था, आई जो वो हमारा यहाँ पे नाइन नंबर पर आ रहा है। अपोजिट नाइन नंबर पर देखें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, एटीन आ रहा है। तो एटीन जो वो यहाँ पे फाइव में प्लस करना है, बिल्कुल वैसे ही जैसे जो वो वो लिखा हुआ था सेम पैटर्न में, वैसे ही जो वो हमने इसको भी निकालना है। वी आई सी देखिए, सी जो वो हमारा तीन नंबर पर आ रहा है, अगर हम लास्ट से देखें तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर आ रहा है, तो ट्वेंटी फोर इसमें प्लस करना है। सी फिर सी के बाद था ई, तो ई जो वो हमारा आता है फाइव नंबर पर, अगर हम लास्ट से फाइव नंबर फाइव नंबर देखें अपोजिट तो ट्वेंटी टू आता है, तो ट्वेंटी टू देखिए एटीन ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी टू और फाइव, ठीक है, इनको प्लस करना है, ठीक है। मैं यहाँ पे जो वो इसको इरेज करके जो वो यहाँ पे प्लस कर देता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ फाइव ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी टू था शायद, ठीक है। तो यहाँ पे इनको प्लस करना है, फाइव एट और फाइव होता है फोर्टी, सॉरी थर्टीन होता है, thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen, ठीक है। नाइन यहाँ पे आ गया और वन कैरी आगे फॉरवर्ड हो गई, दो तीन चार पाँच और छः, sixty nine is the right answer, ठीक है। देखिए ऐसे जो वो ऐसे भी आपको जो प्रैक्टिस करनी चाहिए। बहुत सारे पैटर्न जो वो लेटर से रिलेटेड जो वो बनते हैं, अगर आपने जो वो इनको प्रैक्टिस कर लिया तो कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, हर किसी एग्जाम में जो वो ये कोडिंग लेटर से रिलेटेड अल्फ़ाबेट से रिलेटेड जो वो आती है। S S C C G L में जो वो मैंने दो क्वेश्चन देखे, पंचायत के सेक्रेटरी के एग्जाम में मैंने देखे, और भी कई सारे एग्जाम में, हर किसी एग्जाम में reasoning के टॉपिक में जो वो कोडिंग डिकोडिंग अल्फ़ाबेट से रिलेटेड जो वो पूछी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो वो डिक्शनरी से रिलेटेड आपको पता है कि कौन सा लेटर जो पहले आता है, तो वही जो इसने बोला है कि in dictionary Which word comes fourth in arrangement, चौथे नंबर पर जो वो कौन सा आएगा, चौथे नंबर पर कौन सा आएगा। देखिए अगर आपको एसएससी में जो वो ऐसा क्वेश्चन आता तो आपको चौथा नहीं पूछता, आपको जो वो कुछ इस तरह से पूछता कि पहले पर कौन आएगा, फिर ऐसे दिया होता वन टू थ्री फोर या फोर टू थ्री वन, ठीक है, तो कुछ इस तरह से जो वो आपको ऑप्शन देता, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल ईजी है कि चौथे नंबर पर कौन सा आएगा। अब देखिए सेम देखिए, पहले तो पी आर ओ यहाँ पे है, पी आर ओ यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी पी आर ओ है और इसमें भी पी आर ओ है, ठीक है, यहाँ तक तो सेम चल रहा है। अगले वाला देखिए इसमें पी है, इसमें भी पी है, अगले वाला इसमें पी है, लेकिन इसमें जो वो एन है। अब आपको पता है कि एन पहले आता है कि पी पहले आता है, ठीक है, एन पहले आता है कि पी पहले आता है। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे जो वो एन जो वो सबसे पहले आता है, तो एन वाला जो वो, ठीक है, A B C N M N O P, ठीक है, एम एन ओ पी, तो पी जो वो बाद में आता है, लेकिन एन वाले पहले आ गया, इसका मतलब है ए जो वो पहले नंबर पर होगा, ठीक है। तो चौथा पूछा है तो अगले वाला चेक करते हैं, तो इसको हमने चेक नहीं करना है, ए आ गया पहले नंबर पर। बाकी देखिए अब, अब देखिए पी आर ओ पी, अब पी तो हमने चेक कर लिया है, ए वाला हमने चेक कर लिया है, इसके अगले वाले पे हमने जाना है। तो इसके अगले वाला जो वो यहाँ पे ई है देखिए, और यहाँ पे जो वो एच है, और यहाँ पे जो वो आई है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से जो वो यहाँ पे आपको पता है कि ई जो वो सबसे पहले आता है, एच जो बाद में आता है, एच के बाद जो वो आई आता है। तो यहाँ पे जो वो सीधा सा पता लग रहा है कि ये जो वो दो नंबर पर होगा और ये जो वो एच जो वो तीसरे नंबर पर आ जाएगा और ये यहाँ पे जो वो फोर्थ नंबर पर आएगा। तो यहाँ पे प्रोपीन जो भी लिखा है P R O P I N E, ये जो वर्ड है वो जो वो फोर्थ नंबर पर आएगा। तो C will be the right answer. तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। Okay, thank you and have a nice day.